लोग क्यते हैं कि एक बार सम्भूग कर लो उसके बाद इतनी ठकावट महसूस होती कि बस अब तो सो जाओ काम तो शरीर से होता है नहीं शरीर बिलकुल निचुड गया हो ठक गया हो वीक हो गया हो लुझ पड़ गया हो काम करने को बिलकुल शरीर में शक्ति खतम हो गई है तो उसके लिए कोई ऐसी चीज बताओ जिससे वो एनरजी वापस लोटे या हम दुबारा से अपने आपको शरीर को खड़ा कर पाएं और दुबारा आपके लिए भी त्यारी कर सकें नहीं तो एक ही बार में आदमी का शरीर वीक हो जाता है तो उसके लिए कोई ऐसी चीज हो गया शरीर में उतना दम आ गया एक गिलास दूद लें लगभग तीन सो मिले लीटर के आसपस उसमें तीन इलाइची के दाने पहले खोल के उसमें से दाने निकाल लें चोटी इलाइची लें और उसमें से उसके दाने का पूरा जो निचोड है रस है वो दूद के अंदर आ जाए अब उस दूद को उतार ले बेशक उसको छान ले एक गिलास में डाले और उसमें मिश्री डालनी है मिश्री धागे वाली होनी चाहिए मोटी खांड को भी लोग मिश्री समयते है धागे वाली मिश्री डालनी है ये बात ध्यान रखें को कि धागे वाली जो मिश्री है वो असली होती है उसको मिलाएं और उसको ढख कर रख दें जब दूद पूरा नॉर्मल रूम टेंपरेचर हो जाए ठंडा हो जाए जैसे पानी जितना ठंडा होता है बस दिन में एक बार अगर जादा खम जोरी लगती है तो दिन में दो बार जब आपको लगे फिट हो जाए तो फिर दिन में एक बार पीना शुरू कर दें आप कहेंगे कमाल हो गया शरीर में अपने आप से अनरजी भरने लगी और शरीर पूरी तरह से फिट हो गया